हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने इस YouTube channel Explainonly4u में। तो आज के वीडियो में हम आप सभी को साइंस का top 20 question कराने वाले हैं, जो सभी एग्जाम में आने वाला प्रश्न है, या इसमें हम वो क्वेश्चन लेकर आए हैं जो प्रीवियस ईयर्स में पूछा गया प्रश्न है और जो आने वाला प्रश्न है। ठीक है, वैसा हम इस वीडियो में प्रश्न लेकर आए हैं। तो देखिए यहाँ पर पहला नंबर हम प्रश्न सबसे पहले देखेंगे। तो देखिए पहला नंबर प्रश्न में दिया है कि बल का एसआई मात्रक क्या होता है। तो बल का एसआई मात्रक क्या होता है? तो न्यूटन होता है। ऑप्शन ए इसका सही राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए हम यहाँ पर अगला नंबर प्रश्न को देखते हैं। तो अगला नंबर प्रश्न में दिया है कि कार्य का एसआई मात्रक क्या होता है। तो कार्य का एसआई मात्रक क्या होता है? तो जूल होता है। ऑप्शन ए इसका सही राइट आंसर हो जाएगा। बस आप सभी को इस क्वेश्चन को पढ़ते जाना है, ठीक है, आपका रिवाइज होते जाएगा। तो देखिए तीसरा नंबर प्रश्न में दिया है कि विद्युत धारा का एसआई मात्रक क्या होता है। तो विद्युत धारा का एसआई मात्रक क्या होता है? तो वाट होता है। ऑप्शन ए इसका सही राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर चौथा नंबर प्रश्न में दिया है कि कर्ण बोसाना नाम का संबंध किस नाम से है, या आपसे प्रश्न ये भी पूछ सकता है कि कर्ण बोसाना नाम का संबंध किससे है। तो इसका सही राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका सही राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, एस एन बोस से। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर पांचवा नंबर सवाल में दे रखा है कि कितने प्रकार की क्वांटम संख्या होती है। ठीक है, तो दोस्तों ये आईएमपी प्रश्न है। ठीक है, मतलब महत्वपूर्ण प्रश्न है, ये एग्जाम में कई बार ये ऐसा प्रश्न पूछ चुका है, तो इसको आपको ध्यान में रखते हुए याद करना है। तो देखिए कितने प्रकार की क्वांटम संख्या होती है, तो चार प्रकार की क्वांटम संख्या होती है। कितने प्रकार की होती है? तो चार प्रकार की क्वांटम संख्या होती है। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर छठवां नंबर प्रश्न में दिया है कि चक्रण क्वांटम संख्या के कितने मान संभव है। ठीक है, एक बार हम और प्रश्न पढ़ देते हैं। चक्रण क्वांटम संख्या के कितने मान संभव है, तो इसका सही राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका सही राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, दो मान संभव है। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर सातवां नंबर प्रश्न में दिया है कि संवेग का एसआई मात्रक है। संवेग का एसआई मात्रक क्या है? तो किलोग्राम है। क्या है? तो किलोग्राम है। ऑप्शन इसका ए सही राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर आठवां नंबर प्रश्न में दिया है कि थर्मोस्टेट का प्रयोजन किया है, मतलब थर्मोस्टेट का प्रयोजन क्या है, मतलब ये किस काम में आता है, प्रश्न ये पूछने का मतलब है। तो थर्मोस्टेट का क्या काम है? तो थर्मोस्टेट का काम यह है कि यह तापमान को स्थिर रखता है। तो ऑप्शन सी इसका सही राइट आंसर हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर नौवां नंबर प्रश्न में दिया है कि एक नाइटिकल मील बराबर होता है। तो दोस्तों मैं आप सभी को इस क्वेश्चन को आईएमपी कराने वाला हूँ, क्योंकि ये प्रश्न आपको नोट कर लेना है, ऐसा प्रश्न एग्जाम में हमेशा पूछता है, ठीक है। तो एक नाइटिकल मील बराबर होता है क्या? तो एक नाइटिकल मील बराबर एक पॉइंट आठ पाँच किलोमीटर होता है। ऑप्शन सी इसका सही राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर दसवां नंबर प्रश्न में दिया है कि पृष्ठ तनाव की इकाई है। तो पृष्ठ तनाव की इकाई क्या होती है? तो इसका इकाई होती है ऑप्शन ए जूल प्रति मीटर। तो ये प्रश्न आप सभी को याद होगा, ठीक है। अब देखिए हम अगले नंबर प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। तो देखिए यहाँ पर एक ग्यारह नंबर प्रश्न में दिया है कि फूलों का अध्ययन कहलाता है। तो फूलों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो एंथोलॉजी कहलाता है। क्या कहलाता है? तो एंथोलॉजी कहलाता है। ऑप्शन ए इसका सही राइट आंसर हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर बारह नंबर प्रश्न में दिया है कि किस वन के शीर्ष ऊर्ध्वाधर परत में होते हैं, ठीक है। तो इसका सही राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका सही राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा बूटिया, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर तीसरा नंबर प्रश्न में दिया है कि ऊष्मा का एसआई मात्रक है। ऊष्मा का एसआई मात्रक क्या है? तो ऊष्मा का एसआई मात्रक वाट है। क्या है? तो वाट है। तो ऐसा प्रश्न आप सभी को याद ही होगा, सिर्फ आपको रिवीजन करते जाना है और जो इसमें आईएमपी क्वेश्चन लगे उसको आपको नोट करते जाना है, ठीक है। तो देखिए चौदह नंबर प्रश्न में दिया है कि फेदोमीटर का उपयोग क्या मापने में होता है। तो यह भी दोस्तों प्रश्न आईएमपी प्रश्न है, यह भी प्रश्न एग्जाम में कई बार पूछ लिया गया है। तो फेदोमीटर का उपयोग क्या मापने में होता है? तो समुद्र की गहराई मापने में होता है इसका प्रयोग, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर पंद्रह नंबर सवाल में दिया है कि मधुमक्खी पालन कहलाता है। जो मधुमक्खी पालन होता है वो क्या कहलाता है? तो एपी कलर के तहत आता है। किसके तहत आता है? तो एपी कलर के तहत आता है। ऑप्शन ए इसका सही राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है।
अब देखिए यहाँ पर 16 नंबर प्रश्न में दिया है कि पौधों की आंतरिक संरचना का अध्ययन कहलाता है। तो पौधों की आंतरिक संरचना का अध्ययन क्या कहलाता है? तो ऑप्शन सी इसका सही राइट आंसर हो जाएगा, शारीरिक कहलाता है। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर 17 नंबर प्रश्न में दिया है कि वीटी कलवर जाना जाता है, मतलब वीटी कलवर किस नाम से जाना जाता है? तो इसका सही राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका सही राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, अंगूर के उत्पादन से। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर 18 नंबर प्रश्न में दिया है कि प्रकाश वर्ष इकाई है। तो दोस्तों मैं आप सभी को फिर से बता दूं कि इस प्रश्न को नोट कर लेना है, क्योंकि ये प्रश्न कई बार एग्जाम में पूछ लिया गया है और ये भी बिहार पुलिस में भी ये प्रश्न पूछा गया है। ठीक है, तो इस प्रश्न को आपको नोट कर लेना है। तो देखिए इस प्रश्न में दिया है कि प्रकाश वर्ष इकाई है, जो प्रकाश वर्ष इकाई है ये किसकी इकाई है? तो दूरी की इकाई है। ऑप्शन ए इसका सही राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर 19 नंबर प्रश्न में दिया है कि हिस्टोलॉजी किससे संबंधित है? जो हिस्टोलॉजी है वो किससे संबंधित है? तो ऊतक से संबंधित है। ऑप्शन ए इसका सही राइट आंसर हो जाएगा, ऊतक से। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर 20वां नंबर प्रश्न है जो लास्ट प्रश्न है, पोडोलॉजी में अध्ययन किया जाता है। जो पोडोलॉजी होता है वो अध्ययन किया जाता है, ये प्रश्न में पूछा है। तो पोडोलॉजी में अध्ययन किया जाता है किसका? तो भूमि का। किसका किया जाता है? तो भूमि का। ऑप्शन बी इसका सही राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो ये था दोस्तों 20 महत्वपूर्ण जो सभी एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है। ठीक है, तो अगर आप लोग किसी भी कॉम्पिटिटिव की एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो इस वीडियो को आपको देखना बहुत ही ज़रूरी है।